चीन के राष्ट्रपती शी जिंपिंग इस हफते नई दिल्ली में G20 शिखर समेलन में भाग नहीं लेंगे। चीन की तरफ से प्रतिनिधी मंडल का नेतरत्व प्रधान मंत्री लीच यांग करेंगे। शी जिंपिंग के भारत ना आने की घुष्टा माउनिंग ने की। उन्होंने कहा की G20 अंतरराष्ट्रिय आर्थिक सहयोग का प्रमुखमंच है और चीन, G20 गतिविधियों को सर्वोच प्रात्मित्ता देता है और सक्री रूप से भाग लेता है। As the world economy experiences more downward pressure and challenges grow for global sustainable development, it is important that the G20, being the premier forum for international economic cooperation, strengthen partnership and rise up to the big challenges facing global economy and development so as to contribute to world economic recovery and growth and global sustainable development. We hope the New Delhi summit will form consensus on that, send out a message of confidence and promote shared prosperity and development. हाला कि चीन ने high-profile शिखर सम्मेलन से राष्ट्रपती शी के भारत ना आने का कोई कारण नहीं बताया, लेकिन विशेशग्य कारणों पर कई कयास लगा रही हैं, जिसमें राष्ट्रपती के स्वास्त के बारे में चिंताएं और G20 नेताओं के बीच अलगाओ की बातें चामिले. विशेशग्यों का ये भी मानना है के गवर्नेंस के प्रती भारत का दिर्ष्टकोन और Global South को आवास देने के प्रयास चीन को परिशान कर सकते हैं. दिली में 9 और 10 सितंबर को हुने वाले G20 शिखर समिलन में, लगभग 40 वैश्वेक नेता और बहु बख्षिये संस्थाओं के प्रमुक हिस्सा लेंगे. कर दो झाले प्रती अवास बख्षिये संस्या खर।